इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Laxit Plus Syrup का उपयोग कब्ज के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा पानी को अवशोषित करती है, इसलिए मल को नर्म और पास करने में आसान बनाती है। यह गैस के आसान मार्ग में भी मदद करता है। Laxit Plus Syrup भोजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधि में लिया जाता है, जैसा कि डॉक्टर ने सलाह दी है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव दस्त और पेट दर्द हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से तुरंत संपर्क करें यदि आप किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। जीवनशैली में बदलाव जैसे कि फाइबर युक्त आहार लेना, तरल पदार्थ का सेवन बढ़ाना और नियमित व्यायाम आपको बेहतर परिणाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। यदि आपको लीवर की कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।